आप देख रहे हैं अपती थॉट्स मेरे नामे रवी कुमार और आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने वेब साइट पे Google Images की मदस्तीबहुत सारा ट्रैफिक पन सकते हैं जिए अप सई सुन रहा हैं आप Google Images का यूज करके अपने वेब साइट पे 5-10 आजार का ट्रैफिक रोज ला सकते हैं तो यही सारी जानकारी है गाईज मैं आपको इस वीडियो में दूँगा तो आसा करते हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया अगर पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें इस वीडियो को जादा से जादा से एर करें और अमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए गए स्टार्ट करते हैं यो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दू कि अगर आपने हमारे website governmentkings.com पे विजिट नहीं किया तो इस पर आप कर सकते हैं इससे आपको blogging की सारी जानकारी मिल जाएगी जैसे adsense help, whatsapp group links, blogging info तो सारी जानकारी आपको यहां से मिल जाएगी तो इस पर आप विजिट कर लिए तो जैसा कि आप देख सकते हैं अगर आप Google images पर यूएस से WhatsApp group link पर share करें तो यहां पर तीसरी या जो चौथी image होगी वो मेरे website की होगी जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं च्छटी image जो है वो मेरे website की है techum.com जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं website का नाम भी है अगर मैं यहां पर visit का क्लिक करता हूँ बटन को तो यहां पर सीधा है मेरी website पर जो री डाइरेक्ट हो जाएगी जैसा कि यहां देख सकते हैं मैं अपने वेब साइट पर आ चुका हूँ अब यहां पर एग्जामपल मैं आपको इसका दिखा देता हूँ जैसा कि देख है अगर आप यहां पर देख सकते पहले इसका ट्रैफिक यहाँ पर 2400 मंत का ट्रैफिक आता है और सीपी से इसका आधा डॉलर है मतलब की 30 से 40 रुपए एक क्लिक का मेर को आसानी से मिल जाएगा और यहाँ पर कुछ करने की ज़रूत ने सिप आपको एक सैटिंग करना है और यहाँ पर आपका वेबसाइट की एक image जो है वह आ जाता है और अगर इस पर कोई visit करता है तो मेरी website पर सीधा रीडाइक हो जाएगा जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर अब यहाँ पर आगर कोई visit करता है जैसे कि देखिए हैं यहाँ पर तो यह मेरे website पर redirect हो जाएगे तो चलिए मैं example एक और मैं आपको दिखा देता हूँगा जब देख सकते हैं यहाँ पर अगर कोई UK WhatsApp group link से नाम से search करता है तो यहाँ भी मेरे website का जो की है एक image आ जाती है जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भी एक image आ गई यहाँ भी आप कोई भी पोस्ट लिखे तो उसमें जो भी आप कोई भी image इंसर्ट करें तो आपको image properties में जाके title text और all text जिस keyword पर रेंग करवाना चाते हैं इमेज को वही रखना है और हर बार यह करना है एक बार से नहीं होगा हर बार आपको करना है हर image के title text और all text में आपको वही keyword डालना है जिससे आप rank करवाना चाते हैं और simply properties में आके यहाँ पर आप यह कर सकते हैं जैसा कि देख सकते है title text और all text में आपको यही text जालना है जिस पर आप rank करवाना चाते हैं तो इससे आपक झाल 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 झाल